दोस्तों, आपने ये तो सुना होगा कि किसी भी एग्जाम को क्लियर करने के लिए उसके सिलेबस और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को सबसे ध्यान से कवर करना चाहिए। सिविल सर्विसेज में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हमारी कैसे हेल्प कर सकता है, इस वीडियो में बात करेंगे। इसके अलावा मैं आपको ये भी बताऊंगा कि जब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को एनालाइज करें तो कौन-कौन सी बातें आपको ध्यान में रखनी है जिससे एक्चुअली आप आगे आने वाले जो एग्जाम है उनमें जो थीम्स है, जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप उसे आइडेंटिफाई कर पाएँ। तो जैसा कि मैंने आपको बताया है कि बहुत सारे क्वेश्चन सिविल सर्विसेज में C D S, C A P F इनके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से पूछे जाते हैं। तो ये सी ए पी एफ 2017 का क्वेश्चन है। देखिए ये हमारी सिविल सर्विसेज के क्वेश्चन को सॉल्व करने में कैसे हेल्प करता है। आप वीडियो पॉज करके इस पूरे क्वेश्चन को पढ़ सकते हैं। ये हमारे पास यहाँ पे तीन ऑप्शन है और चौथा ऑप्शन ये देखिए, Saurashtra was not a part of the Gupta empire. तो देखते हैं इस क्वेश्चन में क्या कहा गया था। आपसे पूछा गया है कि गुप्ता पीरियड के बारे में कौन सी बात सही नहीं है। पहले ऑप्शन में कहा जा रहा है कि जो विस्टी है यानी फोर्स्ड लेबर, ये और ज़्यादा कॉमन हो गया पहले के मुकाबले। दूसरे ऑप्शन में कहा जा रहा है कि विष्णु पुरा, पुराण के एक पैसेज के अकॉर्डिंग गुप्ता एंजॉय करते थे all the territories along the Ganga up to the Prayag. और तीसरे में कहा जा रहा है कि जो मेहरौली इंस्क्रिप्शन है ये बताता है कि Chandragupta fought against a confederacy of enemies in Bengals and also led a campaign into the Punjab. और चौथा कहा जा रहा है कि सौराष्ट्र पार्ट नहीं था गुप्ता एम्पायर का। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि नॉट करेक्ट पूछा गया है, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, क्योंकि सौराष्ट्र पार्ट था गुप्ता एम्पायर का। नाउ ये क्वेश्चन देखिए सिविल सर्विसेज 2019 का एक डिफिकल्ट क्वेश्चन है। यहाँ पे फोर्स्ड लेबर यानी विस्टी के बारे में आपसे पूछा जा रहा है जो कि गुप्ता पीरियड के टाइम पे एग्जिस्ट करता था। और ध्यान रखना है आपको करेक्ट स्टेटमेंट बताना है, ना कि इनकरेक्ट। पहला ऑप्शन देखिए क्या कहा जा रहा है कि इसे एक सोर्स ऑफ इनकम माना जाता था स्टेट के लिए, क्योंकि अ सॉर्ट ऑफ टैक्स था जो कि लोगों के द्वारा दिया जाता था। दूसरे में कहा जा रहा है ये टोटली एब्सेंट था मध्य प्रदेश और काठियावाड़ वाले रीजन में गुप्ता एम्पायर के। तीसरे में क्या कहा जा रहा है कि जो फोर्स्ड लेबर है वीकली वेजेस के रूप में दिया जाता था। और चौथा कहा जा रहा है कि जो एल्डेस्ट सन है लेबरर का, उसे फोर्स्ड लेबरर के रूप में भेजा जाता था। दोस्तों जो ओल्ड NCERT है आर एस शर्मा की, गुप्ता एम्पायर से संबंधित दो चैप्टर आपको देखने को मिलेंगे, 20 और 21। तो 20 चैप्टर में तो बताया गया है कि rise and growth of Gupta empire, किस तरीके से इनका उदय होता है और ग्रोथ की बात की गई है, जिनमें मेनली बैकग्राउंड में आपको बताया गया है किस तरीके से जो माइटी एम्पायर्स होते हैं चंद्रगुप्त फर्स्ट से लेकर चंद्रगुप्त सेकेंड, और किस तरीके से फिर एम्पायर फॉल करती है। इसके बाद ट्वेंटी फर्स्ट चैप्टर में बताया गया है कि किस तरीके से गुप्ता एज की लाइफ थी। तो इनसे भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, बट अभी हम देखते हैं कि इस क्वेश्चन को इस बुक के थ्रू कैसे सॉल्व किया जा सकता था। दोस्तों इसी बुक के पेज 189 में अगर आप देखेंगे तो डिटेल से विस्टी के बारे में बताया गया है और यहाँ पे बताया गया है कि जो सेंट्रल और वेस्टर्न इंडिया था, यहाँ पे जो पीजेंट्स है were also subjected to forced labour, यानी बेसिकली विस्टी की बात की जा रही है। इससे यह साबित होता है कि जो काठियावाड़ है या जो मध्य रीजन है, इनमें ऑफकोर्स फोर्स्ड लेबर एग्जिस्ट करता था, एब्सेंट नहीं था।
तो ये तो बहुत ज़्यादा एजिग्रेशन है, टोटली एबसेंट लिख दिया गया है, गलत है, हम भी हमने देखा यहाँ पे प्रेजेंट था। अगला कहा जा रहा है कि फोर्स्ड लेबरर को वीकली वेजेस दिया जाता है, ऐसा कोई वेजेस की बात नहीं है, इसी चैप्टर में आप डिटेल से पढ़ सकते हैं और मैंने ऑलरेडी एनालिसिस कर भी दी है, तो आप एनालिसिस में जा करके भी देख सकते हैं प्लेलिस्ट में। एक एक वीडियोज़ में मैंने आपको बताया है कि किस तरीके से क्वेश्चन के बैकग्राउंड में जा करके उसे कवर करना है। और जो ऑप्शन डी है ये भी गलत है, यहाँ पे ऐसा कोई नियम नहीं है कि एल्डेस्ट सन यंगर सन को भी देखा जा सकता है एज अ फोर्स्ड लेबर के रूप में। तो इसका करेक्ट आंसर था ऑप्शन ए। अब ये क्वेश्चन मैंने इसलिए लिया है ताकि आप इस क्वेश्चन के माध्यम से, ये जो सी ए पी एफ का क्वेश्चन है, यहाँ पे देखिए ऑप्शन ए को फोर्स्ड लेबर यानी विस्टी की बात की गई है। तो अब ये आपको कवर करना था, मतलब जब आप इस क्वेश्चन को देखें और अगर आपने ये फर्स्ट टाइम सुना है फोर्स्ड लेबर के बारे में, तो ये आपका काम होना चाहिए कि इसे आप डिटेल में प्रिपेयर कर लें, because इस तरीके के कीवर्ड के क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा एक्सपेक्टेड हैं। और पूछा देखिए 2017 का था सी ए पी एफ का, यहाँ पे 2019 में पूछ लिया गया। तो मैंने जिस तरीके से यहाँ पे आपको कहा है कि थीम आइडेंटिफाई करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी, तो ये देखिए यहाँ पे जो थीम है फोर्स्ड लेबर की वो दोबारा पूछ ली गई। नाउ इस क्वेश्चन को देखिए, ये भी अगेन सी ए पी एफ का है। Agnimitra the hero of Kalidas Malavikagnimittra belong to, यानी जो कालिदास की बुक है मालविकाग्निमित्र, इनमें जो अग्निमित्र हैं वो किस कहाँ से संबंध रखते हैं, किस डायनेस्टी से संबंध रखते हैं, Shunga dynasty, Kanva dynasty, Satavahana dynasty या फिर Gupta Dynasty. नाउ इस क्वेश्चन को देखिए, ये सिविल सर्विसेज 2016 का है। यहाँ पे क्या पूछा गया है कि एंशिएंट इंडिया की जो कौन सी बुक है जिसमें शुंगा डायनेस्टी के फाउंडर के सन की लव स्टोरी के बारे में बताया गया है। ऑप्शन है स्वप्नवासवदत्ता, मालविकाग्निमित्र, मेघदूत या रत्नावली। ऑफ कोर्स यहाँ पे आंसर मालविकाग्निमित्र है। आ, वैसे इस क्वेश्चन को आप ऐसे भी ध्यान रख सकते हैं कि जो शुंग डायनेस्टी के फाउंडर हैं आ, उनका नाम है पुष्यमित्र शुंग और इनके बेटे का नाम था अग्निमित्र। तो इस तरीके से ये अग्निमित्र और मालविका की स्टोरी है। तो आपको नहीं लगता कि ये क्वेश्चन डायरेक्टली यहाँ से इंस्पायर्ड है कि जो अग्निमित्र हैं कालिदास के मालविका अग्निमित्र के हीरो ये किस डायनेस्टी से संबंध रखते हैं, शुंग डायनेस्टी से? ऑब्वियसली ये क्वेश्चन डायरेक्टली रिपीटेड है, बट यहाँ पे मैं आपको थीम बताना चाह रहा हूँ कि इस तरीके से बुक्स के बारे में क्वेश्चन पूछना कोई नई बात नहीं है। नाउ इस क्वेश्चन को देखिए, ये सिविल सर्विसेज 2003 का है। आपसे पूछा गया है कि मृच्छकटिका जो कि एक एंशिएंट इंडियन बुक है, शूद्रक के द्वारा लिखी गई है, ये किससे डील करती है? तो लास्ट के क्वेश्चन में भी हमने देखा था कि बुक के बारे में बता दिया गया है और उस बुक की स्टोरी किसके अराउंड रिवॉल्व करती है ये पूछ लिया गया था। तो वैसे इसका आंसर तो आसान क्वेश्चन है, इसका आंसर ऑप्शन ए है। हर बुक में आपको कवर्ड मिल जाएगा एंशिएंट हिस्ट्री की, बट यहाँ से आपको ये समझना है कि इस तरीके से बुक और उसके थीम्स के इर्द गिर्द क्वेश्चन फ्रेम होता रहता है और काफ़ी बार पूछा गया है। नाउ अगला सवाल कि ये सब जो बुक्स हैं और फैक्ट्स हैं ये सब एक जगह कहाँ पे देखने को मिलेंगे? तो देखिए ये ओल्ड जैसा मैंने आपको बताया कि जो ओल्ड NCERT वाली बुक है आर एस शर्मा की, इसका जो चैप्टर है life in the Gupta age, यहाँ पे भी बहुत सारी बुक्स कवर की गई हैं और और भी काफ़ी सारी बुक्स हैं उनमें कवर किया जाता है। बट the thing is सारी चीज़ें एक जगह पे कंपाइल्ड नहीं है। तो आप History Playlist में जाइए मेरी, वहाँ पे टॉपिक वाइज वीडियोज़ में मैंने तीन या चार वीडियोज़ बनाई हैं बुक्स, एंशिएंट बुक्स के ऊपर, उनमें आप देख सकते हैं सारी चीज़ें, सारे PYQs मैंने एक साथ कंपाइल किया है। वैसे क्वेश्चन जनरली इन्हीं बुक से पूछा जाएगा। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं लिटरेचर वाले बताया गया है कि जो मृच्छकटिका है या जो लिटिल क्ले कार्ट है ये शूद्रक के द्वारा लिखी गई है, जो कि डील करती है love affair of a poor Brahmin with the beautiful daughter of a courtesan से। Now Gupta dynasty से जो आसान सवाल बनते हैं, जैसे देखिए ये भी सिविल सर्विसेज का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। In Sanskrit plays written during the Gupta period women and Shudra speak. कौन सी भाषा बोलते थे वुमेन और शूद्रा आपको बताना है, संस्कृत, प्राकृत, पाली या फिर शौरसेनी। तो यहाँ पे कालिदास के टेक्स्ट के बारे में बताया गया है, जैसे अभिज्ञान शाकुंतलम, जिनमें किंग दुष्यंत और शकुंतला की स्टोरी के बारे में डिस्कस किया गया है। यहीं पे देख सकते हैं आप, women and Shudra featuring in these plays use Prakrit while the higher classes use Sanskrit. तो आप कह सकते हैं कि डायरेक्टली यहीं से क्वेश्चन फ्रेम किया गया। नाउ ये जो शूद्रक वाला क्वेश्चन था ये सिविल सर्विसेज 1998 का रिपीटेड प्रीवियस ईयर क्वेश्चन था। वैसे इस क्वेश्चन को आप आंसर करिए कमेंट बॉक्स में, अगर आपने एंशिएंट बुक्स को अच्छे से कवर किया है तो इसे आप काफ़ी आसानी से आंसर कर सकते हैं। और ये सारा कुछ मैंने डिस्कस किया हुआ है ऑलरेडी, अगर आप इनके सॉल्यूशंस देखना चाहते हैं इस तरीके के जितने भी बुक्स के ऊपर क्वेश्चन आए हैं तो वो सब आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल, मिल जाएगा लिंक, वहाँ से आप देख सकते हैं। नाउ अगली थीम पे ध्यान दीजिए, ये जो क्वेश्चन है यहाँ पे आपसे पूछा जाएगा कि गुप्ता पीरियड या कोई भी एक टाइम फ्रेम दे दिया जाएगा और उसके तहत आपको बताना रहेगा इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज़ के बारे में। तो अक्सर इनसे क्वेश्चन बन रहे हैं और आपको ध्यान देना है, इस थीम पे फोकस करना है। देखिए यहाँ पे क्या पूछा गया है, पूछा जा रहा है कि कौन मेडिसिन के वर्क में फेमस थे गुप्ता पीरियड के टाइम पे। ऑप्शन है सौमिला, शूद्रक, सौनक या सुश्रुत। तो अगेन इसका रेफरेंस आपको ओल्ड NCERT में देखने को मिल जाएगा, सेकेंड सेंचुरी एडी में। देखिए ये टाइम पीरियड भी ध्यान रखना है, एक बार क्वेश्चन सिविल सर्विस में पूछा गया है जहां पे आपसे इसी तरीके से सेंचुरी के बेसिस पे डिस्कवरीज के बारे में क्वेश्चन पूछ लिया गया था। तो यहाँ पे देखिए टू फेमस स्कॉलर्स की बात की जा रही है आयुर्वेद में, सुश्रुत और चरक के विषय में। तो सुश्रुत संहिता में सुश्रुत ने बताया है कि इस तरीके से operating cataract, stone disease and several other ailments, तो कई सारी बीमारियों का इलाज बताया गया है इनके द्वारा। और इसी तरीके से चरक संहिता के विषय में भी आप देख सकते हैं, कई सारी बीमारियों के बारे में, कई सारी बीमारियों के बारे में डिस्कस किया गया है और उनके पॉसिबल इलाज भी बताए गए हैं। तो ऑप्शंस भी आपको ज़रूर एनालाइज करने हैं। देखिए वैसे यहाँ पे तो आंसर हमारा सुश्रुत है, बट शूद्रक के विषय में आपको पता होना चाहिए, बाद में क्वेश्चन भी कई बार पूछा गया, सौनक के विषय में भी और सौमिल के बारे में भी। ये सब आप ज़रूर आजकल आप तो गूगल से भी देख सकते हैं और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को नोट डाउन कर सकते हैं, because काफ़ी हाई चांसेस होते हैं इन ऑप्शन से क्वेश्चन पूछे जाने की, बहुत बार ऐसा ऑलरेडी किया गया है। I hope आपको इस वीडियो से क्लैरिटी मिली होगी कि किस तरीके से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को एनालाइज करके उनसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स एक्सट्रैक्ट करने हैं। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। धन्यवाद।